Sir GoPro Hero 10 को Insta 360 One X2 से कंपेयर करें, Insta 360 One X2 का कैमरा कैसा है? अरे इतने सारे कमेंट्स आए हुए guys GoPro Hero 10 review video के ऊपर, मतलब मजा आ गया देख के। और क्यों ना आज इसको कंपेयर कर ही दे। दोनों कैमराज आज हमारे पास है, Insta 360 One X2 और GoPro Hero 10, दोनों को आज ना डिटेल में टेस्ट करते हैं और देखते हैं कौन सा कैमरा बेस्ट है हमारे लिए। चलो बिहाइंड द सीन को फटाफट से करते हैं खत्म और मेन वीडियो को करते हैं शुरू, क्योंकि गाइस इतने सारे कमेंट आए तो इस पे तो वीडियो बनती ही है। GoPro Hero 10 और Insta 360 One X2 ये दोनों ऐसे कैमरा है, जब भी बात आती है ना व्लॉगिंग करने की, शूट करने की, ट्रैवल वीडियोस की या फिर एक्शन वीडियोस की, तो दोनों काफ़ी बढ़िया माने जाते हैं। लेकिन जब बात आती है इन दोनों में से बढ़िया कौन सा है, कौन सा हमें लेना चाहिए, तब कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा क्रिएट होती है। तो मैंने सोचा क्यों ना इन दोनों को प्रैक्टिकली टेस्ट किया जाए और इस कंफ्यूजन को आज दूर ही किया जाए कि दोनों में से कौन से कैमरा बढ़िया है। तो आज की वीडियो में गाइज मैं इन दोनों कैमरास को कंपेयर करने वाला हूं और by the end of this video आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि कौन सा कैमरा बढ़िया है, कौन सा नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं इन दोनों कैमरास की टेस्टिंग। तो किसी भी कैमरा में सबसे पहली चीज जो हम हमेशा एक्सपीरियंस करते हैं तो वो होता है इसका डिजाइन, यूजर इंटरफेस और फीचर्स। तो सबसे पहले देखते हैं इन दोनों में से किसमें अच्छे फीचर्स हैं, कौन सा यूज करने में ज्यादा हमें आसान लगता है। तो सबसे पहले बात करते हैं Insta 360 One X2 के डिज़ाइन की। तो एक तरफ हमें यहाँ कैमरा देखने को मिलता है और यहाँ पे लिखा है Insta 360 One X2 और काफ़ी हैंडी है ये कैमरा। इस तरफ जो है बैटरी का कंपार्टमेंट है। यहाँ पे गाइस एक डिस्प्ले हमें देखने को मिलती है जो कि सर्कुलर डिस्प्ले है, जो कि एक यूनिक मेरे को लगी चीज़, बट डिस्प्ले काफ़ी छोटी है। मतलब जब आप इसको प्रैक्टिकली बाहर यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी जो है छोटी डिस्प्ले देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आपको दो मोड देखने को मिलता है, या तो है 360 या फिर है 150 डिग्री। तो ये जो है इस तरह से 150 डिग्री या फिर 360 डिग्री में हम इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे गाइज टच स्क्रीन हमें देखने को मिलती है, ऊपर भी कैमरा है और नीचे गाइज यहाँ पे नोटिफिकेशन लाइट है। ये है रिकॉर्डिंग बटन, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये रिकॉर्डिंग चालू कर देगा और रिकॉर्डिंग चालू करके यहाँ पे लाइट ब्लिंक करनी शुरू कर देता है ताकि आप जो है ईजिली अंडरस्टैंड कर सकें कि आप जो है रिकॉर्डिंग ऑन कर चुके हैं। इस पे दोबारा दबाएंगे तो ये वापस से रिकॉर्डिंग ऑफ कर देगा। स्वाइप लेफ्ट करके गाइज हम प्लेबैक देख सकते हैं यहाँ पे। और टच जो है ज़्यादा अच्छी रिस्पॉन्सिव नहीं है, मतलब आपको दो तीन बार इस तरह से करना पड़ेगा तो जो है टच सही से काम करती है। तो ये एक जो है इसमें ड्रॉबैक मेरे को लगा। और इसके अलावा गाइज प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊं तो जब आप इसको यूज़ करेंगे ना तो आपको काफ़ी डिफिकल्ट होएगी सर्कुलर डिस्प्ले में यूज़ करने में, क्योंकि जो आइकन्स हैं वो कुछ ज़्यादा ही छोटे हैं। तो आप जब टच करेंगे तो आपको थोड़ा सा डिटेल में टच करना पड़ेगा, तो जाके जो है आप अलग अलग फीचर्स को जो है एक्सेस कर पाएंगे। बाकी गाइज एडिशनल सेटिंग के लिए आप यहाँ से स्वाइप डाउन करके जो है और भी सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप इसे पावर ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस तरह से इस बटन को दबाकर जो है पावर ऑफ कर सकते हैं। और अगर आप 360 वीडियो बनाते वक्त कॉम्पोजिशन देखना चाहते हैं तो आप इस तरह से टच करके जो है अलग अलग एंगल देख सकते हैं कि किस एंगल से आपको जो है रिकॉर्डिंग करनी है। तो ये जो है सर्कुलर वे में आपको दिखाता है कि आप किस तरह का फ्रेम करना चाहते हैं। अब बात करते हैं गोप्रो के डिज़ाइन और इसके फीचर्स की। तो गाइस गोप्रो में आपको पीछे की तरफ एक बड़ी एलसीडी देखने को मिलती है और सामने की तरफ भी एक एलसीडी स्क्रीन देखने को मिलती है, यानी कि फ्रंट और बैक दोनों तरफ जो है स्क्रीन है। और यहाँ पे एक कैमरा में देखने को मिलता है जो कि मेन जो है सब कुछ शूट करता है। और अगर आप पावर ऑन करना चाहते हैं तो साइड में हमें यहाँ पे बटन देखने को मिलता है, इस तरह से इसको प्रेस एंड होल्ड करके गाइज आप जो है पावर ऑन कर सकते हैं। तो इस तरह से GoPro 10 ब्लैक जो है सामने लिखा आता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ्रंट स्क्रीन और बैक स्क्रीन दोनों जो है इस तरह से वर्क करती है। और GoPro Hero 10 की डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइट है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में और बड़ी भी है, यानी कि आप जिस भी चीज़ पर टच करेंगे तो अच्छा रिस्पॉन्सिव रेट है। और इसमें हमें कई तरह के मोड देखने को मिलते हैं, जैसे कि सुपर व्यू है, वाइड है, लीनियर है या फिर नैरो है। तो गाइज ये जो है हमें बहुत तरह के मोड्स के जो है ऑप्शन देता है जो कि हमें Insta 360 One X2 में नहीं देखने को मिलते। उसमें सिर्फ 150 या फिर 360 डिग्री का मोड है और इसमें स्टेबलाइजेशन का यहाँ पे डेडिकेटेड जो है बटन दे रखा है। इसके अलावा इस कैमरे को यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा आसान है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में, क्योंकि जो डिस्प्ले है वो बड़ी है, आप ज़्यादा अच्छे से हर चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप मोड चेंज करना चाहते हैं, वीडियो से फोटो पे जाना चाहते हैं, तो बहुत ही आसान है इस चीज़ को एक्सेस करना। और टच स्क्रीन का जो रिस्पॉन्स रेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में, मतलब क्विकली जो है रिस्पॉन्स करता है। और सेम जैसे Insta 360 One X2 में हम नोटिफिकेशन पैनल जो है लाते हैं, इसी तरह से यहाँ पे स्वाइप डाउन करके आप इसकी सेटिंग्स को जो है एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप प्लेबैक देखना चाहते हैं पहले का शूट किया हुआ तो आप यहाँ से देख सकते हैं। एंड गाइस व्लॉगिंग के लिए फ्रंट डिस्प्ले बहुत काम किया, तो व्लॉगर्स को ये चीज़ बहुत काम आने वाली है। आप इजीली जो है फ्रेम देख सकते हैं फ्रंट डिस्प्ले में कि किस तरह से आप जो है ओवरऑल शूट कर रहे हैं। तो डिज़ाइन और टच रिस्पॉन्स के मामले में या फिर ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो GoPro Hero 10 much much better है, क्योंकि इसका टच रिस्पॉन्स भी अच्छा है, डिज़ाइन भी और कॉम्पैक्ट है, मतलब कि काफ़ी हैंडी है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में। और इसमें हमें ड्यूअल डिस्प्ले भी देखने को मिलती है। तो एक नॉर्मल कंज्यूमर के हिसाब से ये चीज़ जो है ज़्यादा अपीलिंग है, ये चीज़ ज़्यादा कंज्यूमर को अट्रैक्ट करती है। एंड अगर हम बात करें दोनों कैमरास की वीडियो कैपेबिलिटीज की, दोनों कैमरास 5.7K में जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो वीडियो कैपेबिलिटीज दोनों कैमरा की बिल्कुल सेम है। तो ऑनेस्टली बताऊंगा इस दोनों कैमरा ही हैंडी है, दोनों इजीली हाथ में फिट हो जाते हैं और यूज करने में भी इजी है। लेकिन अब बात आती है वीडियो परफॉर्मेंस की, जिसके लिए मेन कैमरा बने हैं, तो वो हम टेस्ट करते हैं और शुरुआत करते हैं सबसे पहले व्लॉगिंग टेस्ट की। दोनों से व्लॉगिंग मैं करके आपको दिखाता हूँ, जिससे आपको बेटर आइडिया होगा कि कौन सा जो है कैमरा बेस्ट व्लॉगिंग में यूज किया जा सकता है। सो, अब मैं दोनों कैमरास को बाहर लेके जा रहा हूँ टेस्टिंग के लिए, और बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है ये ज़रूर लेके जाना पड़ेगा। जितने मैं बाहर शूट करके आ रहा हूँ, ठंडक पहुंचाने के लिए लाइक ज़रूर कर देना। मैं फटाफट से इनका टेस्टिंग करके आया। तो this is the quality we get from the GoPro Hero 10 और प्रोस्पेक्टिव अभी है सुपर व्यू, यानी कि वाइडेस्ट जो प्रोस्पेक्टिव है वो मैं अभी कैप्चर करूँ ताकि आपको एक बेटर आइडिया हो जाए कि आप कितना ज़्यादा एरिया कैप्चर कर सकते हैं। एंड गाइज जो रेजोल्यूशन है वो है फुल एच डी मोड में और आप इसे 5.7 के तक जो है शिफ्ट कर सकते हैं। अब मैं गाइज आपको इसकी स्टेबलाइजेशन दिखाता हूँ। तो अगर आप कैमरे को हाथ में लेके इस तरह से मूव करते हैं या फिर आप कैमरे को हाथ में लेके कोई भी इस तरह से शॉट दिखाना चाहते हैं, कोई भी ऐसा प्रोस्पेक्टिव दिखाना चाहते हैं, तो आपको स्टेबलाइजेशन कुछ इस तरह की देखने को मिलती है हैंड हेल्ड। अब मैं आपको Insta 360 one x to की जो है आउटपुट दिखाता हूँ, जिससे आपको बेटर आइडिया होगा कि वो गाइस किस तरह से परफॉर्म करता है, वो इससे बेटर है या फिर नहीं है। अब जो गाइस आप क्वालिटी देख रहे हैं ये है Insta 360 one X two camera की, और साउंड क्वालिटी भी डायरेक्टली फ्रॉम दी कैमरा है। जो फील्ड ऑफ व्यू हमें इस कैमरा में देखने को मिलता है वो है 150 डिग्री का। तो जो वाइडर प्रोस्पेक्टिव है वो कुछ इस तरह का है। तो गोप्रो के कंपैरिजन में आपको आइडिया हो रहा होगा कि अगर आप Insta 360 one X two में वीडियो बनाते हैं तो आपको व्लॉगिंग स्टाइल में कितना वाइडर पर्सपेक्टिव देखने को मिलता है। और जो स्टेबलाइजेशन है कुछ इस तरह की, अगर आप हाथ में लेके कैमरा को मूव करते हैं या फिर इस तरह से कोई भी शॉट दिखाने की कोशिश करते हैं तो आपको किस तरह की परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। और गाइज मैं अभी जो है हैंडल शूट करूँ तो काफ़ी जर्क जो है आ रहे हैं अभी हैंड में, बट वीडियो में I hope ये जो है अच्छे से स्टेबलाइज कर रहा होगा। और इस वीडियो से आपको बेटर आइडिया होगा कि गाइस ओवरऑल क्वालिटी हमें किस तरह की देखने को मिलती है Insta 360 one x to से अगर आप इस तरह से व्लॉगिंग स्टाइल में वीडियो बनाते हैं तो। अब जिन लोगों को ज़्यादा सुपर व्यू पसंद नहीं है, मतलब वो ज़्यादा डिस्टोर्शन नहीं चाहते, ज़्यादा वाइड प्रोस्पेक्टिव नहीं चाहते, उनको जो है गोप्रो के अंदर नैरो मोड देखने को मिलता है। तो क्या होता है उसमें गाइस प्रोस्पेक्टिव थोड़ा सा नैरो हो जाता है और उसमें हमें जो है फील्ड ऑफ व्यू में भी फ़र्क देखने को मिलता है। तो हमें जो गोप्रो में ना ये ऑप्शन मिलता है कि हम जो है अलग अलग मोड को चूज़ कर सकते हैं। तो प्रोस्पेक्टिव आप अपने सिचुएशन के अकॉर्डिंग शूट कर सकते हैं कि आपको किस तरह का प्रोस्पेक्टिव चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करके अपने अकॉर्डिंग जो है वीडियो बना सकते हैं। बट इंस्टा 360 में हमें कोई भी ऐसा फीचर देखने को नहीं मिलता जिसमें हम अलग अलग मोड को चूज कर सके। इसमें सिर्फ एक ही मोड है, या तो 150 डिग्री में आप सिंगल कैमरा यूज कर सकते हैं या फिर आप 360 डिग्री में दोनों कैमरा यूज कर सकते हैं। तो कोई भी इसमें लीनियर मोड नहीं है या फिर कोई भी ऐसा वाइड मोड नहीं है कि अगर आप फ्रेम को जूम करना चाहते हैं तो आप नहीं कर सकते, आपको जो इतना प्रोस्पेक्टिव में शूट करना पड़ेगा, आपको एडिटिंग में वो बाद में रिकम्पोज करना पड़ेगा। जो मेरे को ड्रॉबैक लगा, मतलब ये मोड्स अगर इस कैमरा में भी होते तो और भी ज़्यादा आसानी होती व्लॉगिंग करने में या फिर किसी भी तरह की वीडियो बनाने में। अब गाइज मैंने मोड जो है चेंज कर लिया 360 में, और इसमें क्या होगा, अब ये चारों तरफ से कैप्चर करेगा। मतलब मेरे हाथ में है, मैं एडिट में किस तरह का कॉम्पोजिशन करना चाहता हूँ, कहाँ का प्रोस्पेक्टिव दिखाना चाहता हूँ, वो मेरे हाथ में जो है बाद में कंट्रोल आता है। तो 360 वीडियो रिकॉर्डिंग का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसका आगे और पीछे दोनों कैमरा गाइस रिकॉर्ड करते हैं, और जो भी मेरे को दिखाना है अपने आप को या फिर बैकग्राउंड में या फिर लेफ्ट में मेरे राइट में, वो सारी चीज़ें गाइस मैं ईजिली एडजस्ट कर सकता हूँ बाद में एडिटिंग करते वक्त। तो 360 क्वालिटी आपको गाइस कुछ इस तरह की देखने को मिलती है अगर आप इस कैमरा से 360 वीडियो बनाते हैं तो। सो, अभी मैं काफ़ी देर से जो है Insta 360 one x two पे शूट कर रहा था और ये जो है गर्म होके हैंग हो गया। एज you can see बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। तो यहाँ टच कर रहा हूँ या फिर बटन दबा रहा हूँ तो कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। तो ये एक ड्रॉबैक है इसमें, मतलब अगर आप लॉन्ग टर्म में शूट कर रहे हैं और ऐसी गर्मी में कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी आप देख सकते हैं, तो ये जो है हीट होके इस तरह से हैंग हो जाता है। अब इसको मैं पावर ऑफ करके ऑन करता हूँ ताकि मैं इसको दोबारा से यूज़ करूँ, बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है। अब व्लॉगिंग के बाद बात आती है नॉर्मल वीडियोग्राफी की कि दोनों में से कौन सा कैमरा बेस्ट है हैंड हेल्ड शूटिंग करने के मामले में। अगर आप नॉर्मल वीडियो इस तरह से शूट करते हैं तो कौन सा कैमरा बेटर परफॉर्म करता है। तो ये वीडियो गाइज मैंने दोपहर के वक्त शूट करी क्योंकि इस वक्त ना बहुत ज़्यादा अच्छी सनलाइट थी, तो मैक्सिमम लाइट जो है कैमरा कैप्चर कर पा रहा था और बेटर क्वालिटी दे पा रहा था। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं वीडियो में कैमरा को वॉक कर रहा हूँ लेके, तो गाइज इससे स्टेबलाइजेशन का आपको आइडिया हो रहा होगा कि अगर आप हैंड हेल्ड इस कैमरा को यूज़ करते हैं, नॉर्मली जैसे हम वीडियो बनाते हैं ना हाथ में लेके कैमरा, उस तरह से वीडियो बनाते हैं तो आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि जो एक्सपोजर की एडजस्टमेंट है, जो स्काई है या फिर हमारा जो सब्जेक्ट है, जो बिल्डिंग है, हर चीज़ की डिटेल वाकई काबिल तारीफ़ है। तो मैं बहुत इंप्रेस हुआ GoPro Hero 10 की इस क्वालिटी को देख के, स्पेशली डे लाइट में। और उसके बाद गाइज मैंने टेस्ट किया Insta 360 One X2 को सेम कंडीशन में, सेम सिचुएशन में, और क्वालिटी जो है गाइज आप देख सकते हैं कि ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत फ़र्क है गोप्रो के कंपैरिजन में। और इस कैमरे का सबसे बड़ा ड्रॉबैक मेरे को ये लगा कि ये जो कैमरा की फाइल्स हैं वो डायरेक्टली हमारे फ़ोन या फिर पीसी में नहीं चलती, पहले हमें इनके सॉफ्टवेयर में मैनुअली एडिट करना पड़ता है, कॉम्पोजिशन करनी पड़ती है, तब जाके जो है हम वीडियो को प्रॉपर देख पाते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा हाथ भी बीच बीच में दिख रहा होगा, तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगी, हमें हर शॉट में मेहनत करनी पड़ती है। उसके बाद गाइज हमने शूट किया नाइट मोड में, और GoPro Hero 10 में आप देख सकते हैं कि क्वालिटी काफ़ी हद तक मेंटेन है, वीडियो ग्रेनी है बट डिटेल्स काफ़ी हद तक समझ में आ रही है, और एक्सपोजर भी काफ़ी हद तक सही से एडजस्ट कर रहा है अपने साइज़ के अकॉर्डिंग, क्योंकि गोप्रो में सेंसर साइज़ काफ़ी छोटा होता है। उसके बाद गाइज हमने टेस्ट किया Insta 360 का कैमरा, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा ग्रेन देखने को मिली, तो Insta 1X2 तो नाइट में बहुत ही ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस देता है। अब दोनों को डिटेल में कंपेयर करने के बाद सवाल ये खड़ा होता है कि GoPro Hero 10 बढ़िया ये लेना चाहिए या फिर Insta 360 One X2 लेना चाहिए। तो देखो गाइस आपको जेन्युइनली बताऊं ना तो मुझे GoPro Hero 10 ज़्यादा बेटर लगा, उसके पीछे काफ़ी सारे प्रैक्टिकल रीजन है जो मैं अब आपके साथ शेयर करता हूं। तो सबसे पहला रीजन मेरे को गोप्रो बेस्ट होने का ये लगा कि गोप्रो की जो व्लॉगिंग स्टाइल में क्वालिटी है या फिर ओवरऑल वीडियो क्वालिटी है ना, वो इससे ज़्यादा मेरे को बेटर लगी। एंड गाइस ये कैमरा ज़्यादा प्रैक्टिकल है। अगर मुझे मान लीजिए व्लॉगिंग करनी है, मेरे को 3-4 मोड देखने को मिलते हैं, जैसे कि narrow mode, wide mode, super view mode, जिसमें मैं अच्छे से और भी बढ़िया कॉम्पोजिशन कर सकता हूँ। अब यही चीज़ अगर मैं इसकी बात करूँ, मान लीजिए मेरे को इसमें व्लॉगिंग करनी है, तो Insta 360 One X2 में हमें 360 डिग्री या फिर 150 डिग्री ये दो मोड देखने को मिलते हैं। इसके अलावा हमें और कोई मोड देखने को नहीं मिलता कि अगर हम या तो इसमें नैरो कर सकें या फिर वाइड कर सकें, मतलब वो चीज़ जो है ना वो कंट्रोल इसके अंदर नहीं है, जिससे हमारा काम बढ़ जाता है एडिटिंग पर। क्योंकि आप Insta 360 में रिफ्रेम करके अपने अकॉर्डिंग तो वीडियो बना सकते हैं, बट वो आपका काम बढ़ता भी है। इसमें गाइस गुड टू गो है, अगर आप कोई भी व्लॉगिंग वीडियो बना रहे हो आपको सिंपली उसको फ़ोन में डाल के आप कहीं भी अपलोड भी कर सकते हो या फिर एडिटिंग पे सीधा लगा सकते हो। तो ये एक ड्रॉबैक लगा। इसके अंदर मुझे लगता है कि तीन चार मोड और होने चाहिए थे जिससे गाइस इसके जो दोनों कैमराज है और भी बेटर तरीके से यूज किए जा सकते थे। इसके अलावा गाइस परफॉर्मेंस के मामले में भी Insta 360 One X2 जो है ज्यादा वीक है GoPro Hero 10 के कंपैरिजन में। जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि वीडियो में Insta 360 One X2 heat होके हैंग हो गया था, बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं कर रहा था, तो ये एक ड्रॉबैक लगा। इसके अलावा जो इसकी बैटरी बैकअप है वो भी GoPro Hero 10 की ज़्यादा अच्छी है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में, तो बैटरी बैकअप भी हमें GoPro में बेस्ट देखने को मिलती है। अब नेक्स्ट पॉइंट जो मैं GoPro का बताने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा मेरे से भी रिलेट करता है, मतलब मेरी डे टू डे लाइफ में मैं इन दोनों कैमरों को यूज़ करता हूँ तो ये कैमरा में ज़्यादा रिलेट करता है, और वो है गाइज वर्सटाइल होना। इस कैमरा को हम जनरली किसी भी तरह की वीडियोग्राफी में यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मेरे को पॉइंट ऑफ व्यू शॉट लेना तो मैं आराम से ले सकता हूँ, मतलब इसकी एक्सेसरीज इतनी ज़्यादा कि मैं इसको अलग अलग जगह पे माउंट कर सकता हूँ, बाइक पे कर सकता हूँ मोटो व्लॉगिंग के लिए, चेस्ट पे कर सकता हूँ, पॉइंट ऑफ व्यू वीडियो के लिए, मतलब अलग अलग सिनेरियो में गाइज मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। बट इसका यूज़ बहुत ही लिमिटेड है और मुझे लगता है इंस्टा 360 में 360 वीडियो बना बना के आप एक पॉइंट पे तो बोर हो ही जाएंगे, बट ये गाइज आप जो है बहुत तरह की सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं और इसकी एक्सेसरीज भी ज़्यादा है। थर्ड पार्टी जो एक्सेसरीज हमें देखने को मिलते हैं वो भी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है Insta 360 One X2 के कंपैरिजन में। और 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 एक और बात आपको बताऊंगा, इस GoPro Hero 10 तो मैंने आपको बता ही दिया किस चीज़ में बेस्ट है, लेकिन उस बात के अलावा एक और इंटरेस्टिंग बात, ये चैनल फोटोग्राफी और टेक रिलेटेड वीडियोस में भी बेस्ट है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। याद से सब्सक्राइब करके फ्यूचर की सारी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आप देखते रहें। चलिए अब बात करते हैं Insta 360 One X2 की। तो हो सकता है आप में से काफी सारे लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि अगर सारे फीचर्स GoPro Hero 10 में ये इतना बेस्ट है तो फिर इस कैमरा को खरीद कौन रहा है। तो गाइस देखो, GoPro के अलावा Insta 360 का अलग यूज है। Insta 360 उन लोगों के लिए कामयाब है, उन लोगों के लिए बेस्ट है जो 360 वीडियो शूट करना चाहते हैं, जिन्हें 360 वीडियो की बहुत ज़्यादा नीड पड़ती है। जो लोग ट्रैवल करते हैं ना, उन्हें लगता है कि मुझे जो है 360 व्यू दिखाना है अलग अलग एंगल से, वो इस कैमरा को परचेज करते हैं, उनके लिए बेस्ट है। इसके अलावा जो मल्टी कैम सेटअप नहीं लगा सकते, जिन्हें लगता है कि वो एक ही कैमरा से अलग अलग एंगल से शूट करके अपनी वीडियोस में शॉट्स डाल सके, उनके लिए भी ये कैमरा बहुत बेस्ट है। तो एक वीडियो से चार तरह के शॉट इसमें आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि 360 है, आप लेफ्ट का भी अलग शॉट ले सकते हैं, राइट का भी ले सकते हैं, फ्रंट का, बैक का, उनके लिए ये कैमरा काफी बेस्ट है। इसके अलावा जो व्लॉगर्स या फिर कंटेंट क्रिएटर ऑलरेडी GoPro या फिर DSLR use करें अपने व्लॉगिंग या फिर कंटेंट क्रिएशन में, उनके अलावा वो 360 शॉट्स भी अपनी वीडियोस में डालना चाहते हैं एड ऑन्स के लिए, बढ़िया विजुअल्स के लिए, वो गाइस इस कैमरा को बाय कर सकते हैं। तो इसका अलग यूज है, इसका अलग यूज है, बट जनरली अगर मैं बात करूं दोनों में से तो ये जो है ज़्यादा यूजफुल है, ये ज़्यादा आपके काम आएगा। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनका ज़्यादा बजट नहीं होता, क्योंकि दोनों कैमरास में दस से बारह हजार का फर्क है। तो जो लोग पैसा बचा के इस कैमरा से आउटपुट निकाल सकते हैं उनके लिए भी ये कैमरा बेस्ट है। तो overall guys no doubt GoPro Hero 10 is the winner in terms of general use. But अगर हम बात करें 360 वीडियोस तो 360 वीडियोस तो यही कैप्चर कर सकता है, ये भी नहीं कैप्चर कर सकता। तो दोनों अपनी जगह बेस्ट है, लेकिन गोप्रो की यूसेज ज्यादा है। एंड गाइज मैं ये सोच रहा था क्यों ना GoPro Hero 10 को आईफोन 13 प्रो से कंपेयर किया जाए, टेस्ट किया जाए। अगर आप वो वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके मेरे को जरूर बताएं। एंड आप ऐसे काफी सारे लोग इन दोनों कैमरास के करंट प्राइस जरूर जानना चाहते होंगे, तो गाइस मैं नीचे लिंक डाल दूंगा, वहां आप देख सकते हैं कि अब इसका करंट प्राइस क्या है, वहां आपको इस प्रोडक्ट के प्राइस की सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। एंड आप ऐसे जो लोग इन कैमरास को और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो इन दोनों कैमरास को मैंने डिटेल में टेस्ट किया हुआ है। दोनों कैमरास की डिटेल वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। और नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है ना वो भी दबाते आना। Okay guys, see you all in the next video.